नमस्कार दोस्तों, जेके सक्सेस पॉइंट के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो डियर फ्रेंड्स, कल हैवी वाटर बोर्ड में एग्जाम देने वाले सभी स्टूडेंट्स को हमारी तरफ से एडवांस में बेस्ट ऑफ लक, बहुत सारी शुभकामनाएं। आपको पेपर है वो अच्छे से करके आना है और पेपर में सिलेक्शन है वो लेकर ही आना है। सभी इंस्ट्रक्शन है वो आपने अपने एडमिट कार्ड में वो देख लिए होंगे कि किस प्रकार से आपको क्या-क्या लेकर जाना है। ये सभी चीज़ें हैं वो बताने की जरूरत नहीं है। आजकल सभी एग्जाम्स आप दिए हुए स्टूडेंट्स हैं तो आप सभी को ये चीज़ें पता होगी कि आपको क्या लेकर जाना है। फिर हम बता देते हैं कि आप अपना जो आईडी प्रूफ है वो ज़रूर लेकर जाएँ, एडमिट कार्ड की प्रिंट आउट जरूर करवा लें और भी जो नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स इसमें मांगे गए हैं वो आप साथ में लेकर ज़रूर जाएं। और एग्ज़ाम जो वेन्यू आपको बताया गया है उस पर पहले से ही जाकर पहुंच जाए ताकि आगे आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। अब आज हम इसमें जो टीए का फॉर्म आपको फिलअप करना है, एस सी एस टी जो स्टूडेंट्स हैं उनको जो ट्रैवलिंग अलाउंस दिया जाता है तो उसी के फॉर्म के बारे में बताने वाले हैं कि वो आपको किस प्रकार से फिलअप करना है। और वो फिलअप करेंगे तो आपको जो ट्रैवलिंग अलाउंस है वो आपके अकाउंट्स में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा, तो उसको हम देखने वाले हैं। तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जब आते हैं तो इसमें आपको ऑप्शन मिलेगा ट्रैवलिंग अलाउंस के लिए, तो आपको उस पर क्लिक करना है। तो आप इसमें देख सकते हैं नीचे दिया हुआ है तीन नंबर पे आप click here for travelling allowance form S C S T candidate only, इस पर आपको क्लिक करना है। उस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार का लॉगिन का विंडो है वो ओपन होगा, जिसमें बताया गया है कि welcome to the heavy water board T A claims form for S C S T student. तो इसमें आपको सबसे पहले अपना एप्लीकेशन नंबर है वो एंटर करना, आपके एडमिट कार्ड पर एप्लीकेशन नंबर वो आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप लेकर इसमें फीड करना है या फिर इसमें एंटर करना है। आगे इसमें डीओबी है, अपनी जो डेट ऑफ बर्थ है वो इसमें डालनी है और उसके बाद में जो कैप्चा दिया गया है वो फिलअप करना है और उसके बाद में लॉगिन ऑलरेडी रजिस्टर्ड पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद में टीए का फॉर्म है वो आपका ओपन हो जाएगा। ये टीए वाला फॉर्म ओपन होने के बाद कुछ इस प्रकार का विंडो है वो आपको दिखाई देगा। इसमें आपको सबसे पहले इसमें जर्नी एंड जो पर्सनल डिटेल वगैरह है वो दिखाई देंगे सबसे पहले। उसके बाद में डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे और उसके बाद में आपके प्रीव्यू है वो उसका ऑप्शन आपको दिखाई देगा। तो इसमें आपको सबसे पहले पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपकी है वो दिखाई देगी कि आपका एप्लीकेशन नंबर कितना है, कैंडिडेट नेम क्या है, आपने कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, ये सभी डिटेल है वो आपको इसमें दिखाई देंगे। देख सकते हैं आपकी DOB, mother's name, mobile number, email ID, categories और जेंडर आपको सिलेक्ट करना है। जेंडर, ये सभी डिटेल है ये आपको पर्सनल डिटेल में आपको दिखाई देंगी। उसके बाद जो आता है वो एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन का आता है। इसमें आपको अपना एड्रेस है वो फिलअप करना है, वही एड्रेस फिलअप करना है जो आपके एडमिट कार्ड में दिया हुआ है, सेम टू सेम वही जो एड्रेस है वो दिया गया है वो आपको फिलअप करना है। इसमें एड्रेस में इसमें जो एड्रेस लाइन टू है उसमें भी अपना एड्रेस फिलअप करना है। स्टेट यूटी है वो आपको अपना स्टेट है वो सिलेक्ट करना है, कौन से डिस्ट्रिक्ट से या फिर सिटी से आते हैं और अपना पिन कोड है वो सभी इसमें एंटर करना है। उसके बाद में आपकी जर्नी की डिटेल है वो इसमें पूछी जाएगी कि आपने कहाँ से यात्रा की और किस डेट को आपने अपनी यात्रा की और किससे यात्रा की, बस से या फिर एयर प्लेन या फिर किससे की या फिर ट्रेन से की। तो ये सभी डिटेल इसमें फिलअप करनी है। कितनी डिस्टेंस है, अगर आप ट्रेन से करते हैं तो उसमें टिकट में सबकी डिटेल है वो मेंशन की हुई होती है, तो आप उसमें सभी जो डिटेल्स दी गई है आपकी कितनी किलोमीटर की आपकी यात्रा थी वो इसमें फिलअप करना है। कौन सी क्लास का आपने टिकट बनवाया, first class, second class, sleeper class या फिर सेकंड क्लास का, तो ये सभी डिटेल इसमें फिलअप करना है। आपका टिकट नंबर या फिर पीएनआर नंबर है वो इसमें फिलअप करना है। के बाद इसमें अमाउंट है वो आपको फिलअप करनी है कि आपको कितना अमाउंट है वो आपने इसके लिए दिया है और इसमें आपको चार्ज है वो कितना लगा है, रिजर्वेशन का चार्ज है वो आपका कितना लगा है, तो ये सभी डिटेल इसमें फिलअप करना है। आपको आपने कितने रुपए पेमेंट किया है और इसमें इसका किराया था वो कितना है, रिजर्वेशन का चार्ज है वो कितना है, ये सभी डिटेल अगर आप ट्रेन से जाते हैं तो उस टिकट में सब कुछ मेंशन किया होता है, तो उसमें देखकर आप इस ये सभी चीज़ें हैं वो फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद इसमें टोटल चार्ज है वो पूछा जाएगा कि आपके टोटल चार्ज है वो कितना लगा है, तो सभी डिटेल इसमें फिलअप करना है। उसके बाद में आपकी बैंक डिटेल है वो मांगी जाएगी। इसमें बैंक डिटेल में आपको अपना सेविंग अकाउंट नंबर है वो देना है, आपका नाम है बैंक अकाउंट में क्या है आपकी पासबुक में आप चेक कर लीजिए, वही नाम इसमें डालना है, आपकी ब्रांच का नाम डालना है, आईएफएससी कोड है वो आपको एंटर करना है। नेक्स्ट इसमें बीएसआर कोड, तो बीएसआर कोड क्या होता है, ये आपको अपना ब्रांच का जो कोड होता है, जो आईएफएससी कोड में जो लास्ट में जो क्रमांक दिया होते हैं, जैसे आप एसबीआई के देख सकते हैं S B I N zero zero, उसके आगे जो क्रमांक होते हैं बैंक के, तो वही बी एस आर कोड आप इसमें एंटर कर सकते हैं। और आप अपने बैंक से भी पूछ सकते हैं, वो आपको बता देंगे कि इसका बी एस आर कोड है वो कितना है, या फिर अपने ब्रांच का जो कोड है आईएफएससी कोड के जो लास्ट में आते हैं वो आप इसमें एंटर कर सकते हैं। इसमें आपको एड्रेस लिखना है कि आपका बैंक है वो कहाँ पर स्थित है, बैंक का पूरा एड्रेस है वो फिलअप करना है। उसके बाद में आपको कुछ डिटेल है वो इसमें बतानी है कि आपको कोई कैंसिल हुआ चेक की कॉपी लेकर जानी है या फिर अपनी जो पासबुक है उसकी कॉपी है वो लेकर जानी है, अन्यथा आपको जो टीए है वो दिया नहीं जाएगा। और उसके बाद आपको इस चेक बॉक्स पर क्लिक करके इसमें सेव एंड कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में इसमें कुछ डॉक्यूमेंट्स है वो आपसे अपलोड करवाए जाएंगे, जैसे आपकी टिकट वगैरह या फिर आपके एडमिट कार्ड या फिर कोई आईडी प्रूफ, आपके कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह है वो अपलोड करवाए जाएंगे। तो आप वो डॉक्यूमेंट्स है वो अपलोड कर लीजिए, पीडीएफ या जेपीजी साइज में आपसे वो डॉक्यूमेंट्स है वो अपलोड किए जाएंगे। वो अपलोड करके आपके सामने इसमें प्रीव्यू है वो ओपन होगा और उसके बाद आपको सबमिट कर देना है। ये सभी डिटेल आपको फिलअप कर देना है। वो फॉर्म है वो उसकी आप प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं या फिर उसको लेकर जा सकते हैं। और साथ में जो आईडी इसमें बताई गई है अपनी जो पर्सनल जो मेन आईडी है वो ओरिजिनल आईडी आपको लेकर जानी है, साथ में आपको जो रिजर्वेशन का जो टिकट वगैरह है वो भी लेकर जानी है और जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट है वो भी ओरिजिनल आपको लेकर जाना है। तो ये सभी डिटेल है, ये सभी आपको अपने साथ है वो लेकर जानी है। और उसके बाद में वहाँ पर आपको इसका फॉर्म है वो भी दिया जाएगा और उस वहाँ पर डिटेल फिलअप करवाई जाएगी और उसके बाद आपका जो टीए है वो आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। और अंत में आपको पुणे से हमारी तरफ से बहुत बेस्ट ऑफ लक, आपको पेपर है वो बहुत अच्छे से करके आना है, इसमें सिलेक्शन है वो लेकर ही आना है। धन्यवाद।